हमारे साथ है बहुत वरिष्ठ पत्रकार निखिल वागले जी। निखिल जी, आप ये 2019 के जो इलेक्शन है उसको कुछ खास नज़रिए से देख रहे हैं क्या?
देखो, मेरे विचार से ये जो चुनाव थे वो ऐतिहासिक थे। पाँच साल में मोदी ने क्या किया इसका जवाब इन चुनावों से मिलना था, लेकिन मैं ये नहीं देखता कि ये जवाब मिल रहा है। एक तो यहाँ बहुत बड़े पैमाने पर एग्रेरियन क्राइसिस है, फिर सोशल हार्मनी भी डिस्टर्ब हुई है। ये जो आर्थिक नीतियाँ है नरेंद्र मोदी की वो भी कैसी है हमने देखा है, डिमोनेटाइजेशन देखा है, जीएसटी का इम्प्लीमेंटेशन देखा है, और बेरोज़गारी भी बड़े पैमाने पर है। तो जिस तरह से पाँच साल इन्होंने सरकार चलाई वो बिल्कुल ही ख़राब तरीका था। अगर हम सब में अगर अगर ह्यूमैनिटी ज़िंदा है तो हम सिर्फ इतना भी सोचते हैं। देखिए, जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बन गए, पहली हत्या हो गई मोहसिन शेख की पुणे में। हिंदू राष्ट्र सेना के लोगों ने इसकी हत्या कर, कर दी क्योंकि वो मुसलमान था। तो ये जो हिंदू मुसलमान का मामला है, ये दुश्मनी है, ये पूरी तरह से ये जो जहर है, ये हेट है, ये तब से शुरू हुआ है जब से नरेंद्र मोदी जीते हैं। उस वक्त 2014 में उनका प्लान जो था वो विकास का था। उन्होंने कहा था हम विकास करेंगे, लेकिन विकास के बजाय ये सारी बातें हुई। मोहसिन शेख हुआ, अखलाक हुआ, जुनैद हुआ, कितनी सारे, रोहित वेमुला हुआ। तो जब मैं पाँच साल की सारी बात सोचता हूँ तो मुझे लगता है कि Narendra Modi doesn't does deserve to be in government, उनको जाना चाहिए। मेरा ये मानना है कि उनको जाना चाहिए। लेकिन जब मैं इस चुनाव को देखता हूँ कि अगर नरेंद्र मोदी नहीं जाते, मुझे आज भी थोड़ी सी आशा है, क्योंकि मैं जब गाँव में घूमता हूँ, रूरल एरिया में घूमता हूँ, तो लोगों में नाराज़गी है। किसान नाराज़ है, दलित जो है नाराज़ है, आदिवासी नाराज़ है, कामगार भी नाराज़ है।
कामगार।
लेकिन इसका फ़ायदा उठाने के लिए, इसका पॉलिटिकल फ़ायदा उठाने के लिए जो करना चाहिए वो विपक्ष नहीं कर रहा है। कांग्रेस पार्टी नहीं कर रही है, बाकी सारा विपक्ष नहीं कर रहा है। हमें बताया गया था कि सारी विपक्षी पार्टियां जो है वो एक हो जाएगी, महागठबंधन होगा। महागठबंधन तो कहीं दिखता नहीं है, लेकिन विपक्ष की पार्टियां एक दूसरे के खिलाफ ही लड़ रही है। महाराष्ट्र में तो इतनी खराब हालत है कि महाराष्ट्र सबसे बड़ा गढ़ था एक ज़माने में कांग्रेस और एनसीपी का, लेकिन पिछले 20 साल से यहाँ कांग्रेस एनसीपी तो ख़त्म होते जा रही है। आज ऐसी हालत है कि पिछले 2014 के इलेक्शन में यहाँ सिर्फ दो एमपी चुन के आए थे कांग्रेस के। इस बार भी कांग्रेस 10 सीटें भी जीतेगी या नहीं, ये हमारे सामने सवाल है। तो इतने मोदी का जो परफॉर्मेंस है बिल्कुल ही ख़राब है।
इतनी गंभीर हालत।
आइडिया ऑफ इंडिया के खिलाफ ये सारा काम जाता है मोदी का।
तो जो लोग मेरे जैसे मानते हैं कि मोदी को वापस चुन के नहीं आना चाहिए, मोदी मोदी को हराना चाहिए, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ? मैं मेरा वोट दे सकता हूँ, मैं कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं चलाता हूँ। मोदी को हराने का काम तो विपक्ष को करना है। अगर मेरी इच्छा है मोदी हार जाए, लेकिन अगर विपक्ष की इच्छा नहीं है, उसके लिए उनके पास कोई रणनीति नहीं है, तो हम क्या करेंगे?
दो शब्द बार बार इस्तेमाल किए गए 2014 और 2019 के बीच, अघोषित आपातकाल, मतलब अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी, बार बार ये वापस यूज में आए। आपने पचहत्तर और सतहत्तर के बीच पे आपने ही देखा, हमने भी देखा। तो उस वक्त जो डिक्लेयर इमरजेंसी का वक्त और इस ये जो साढ़े चार पाँच साल बीते हैं, उसमें आपको क्या नजर आता है? कौन से मुद्दे तब थे, आज हैं, फर्क क्या है?
2014 से लेकर आज तक जो हुआ है पाँच साल में, आपने कहा अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी, मैं इसको मानता हूँ कि ये अनडिक्लेयर्ड अघोषित इमरजेंसी ही है। पचहत्तर से लेकर सतहत्तर, उन्नीस महीने जो हुआ था वो भी इमरजेंसी थी, लेकिन ऑफिशियल इमरजेंसी थी। इंदिरा गांधी ने जो सिटीजन्स राइट थे या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन था, इनको कुचला हुआ था। उन्होंने कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स किए जिसके ज़रिए उन्होंने जुडिशरी के खिलाफ भी बहुत कुछ उन्होंने किया था।
जुडिशरी के खिलाफ।
तो वो तो ऑफिशियल इमरजेंसी थी, लेकिन 2014 से हम क्या देख रहे हैं? मैं तो ये 2013 पिछले 40 साल मैं पत्रकारिता कर रहा हूँ, लेकिन पहली बार मैंने ये देखा 2013 से लेकर आज तक कि पत्रकारों पर सीधा दबाव है।
दबाव।
2000 हाँ, दबाव है। 2014 तक तो मैं संपादक था एक टीवी चैनल का, उसके पहले मैंने महानगर भी चलाया। कांग्रेस के खिलाफ हमेशा हम लोगों ने लिखा है, आलोचना की है। कांग्रेस वाले भी हमारे ऊपर गुस्सा हो जाते थे, लेकिन हमने कभी ये देखा नहीं है कि एडिटर्स के अपॉइंटमेंट किसी पॉलिटिशियन या कांग्रेस नेता या फिर कोई दूसरे पार्टी का नेता हो, उसके फ़ोन पर हो जाते हैं। 2014 से हमने देखा है, मैंने जब चैनल छोड़ा, आईबीएन चैनल छोड़ा, मैंने आईबीएन में 2013 से ये देखा था, जब से नरेंद्र मोदी का कैंडिडेचर घोषित हो गया तब से ये देखा था कि हमारे मैनेजिंग डायरेक्टर थे राघव बहल, वो सब पर प्रेशर डालते थे कि आप मोदी के खिलाफ ज़्यादा बोलो मत, लिखो मत तो छोड़ दो, ट्वीट मत करो, ये हमें बताया जाता था, ओरली बताया था जाता था। एक दिन तो उन्होंने हम लोगों को मेल भी भेजा था। तो हम लोग देख रहे थे, ऐसा हमने कभी अनुभव नहीं किया था। कांग्रेस वालों के साथ हमारा झगड़ा होता था, वो गाली देते थे, लेकिन कभी इन लोगों की नौकरी चली जाए, इनको हटाना चाहिए, ये हमने नहीं देखा था। देखिए आप 2013 से क्या क्या हुआ। सिद्धार्थ वरदराजन हिंदू में थे, उनको हटाया गया। यहाँ ईपीडब्ल्यू में परंजय गुहा थे, उनको हटाया गया, या अडानी के खिलाफ लिया, यहाँ राजदीप सरदेसाई और सारी टीम को हम लोगों को छोड़ना पड़ा।
अडानी के खिलाफ लिखने,
तो ये अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी नहीं है तो क्या है? आप इनके खिलाफ बोलेंगे तो आपको फ़ोन आएंगे। मैंने तो टॉक शो में भी देखा है, इसके बाद भी मैं टॉक शो करता था मी मराठी चैनल पर, वहाँ भी महाराष्ट्र के एजुकेशन मिनिस्टर का फ़ोन आ गया कि मेरा जो डिग्री का कांड हुआ है, डिग्री की बड़ी उनके कंट्रोवर्सी हुई थी, उसके बारे में आप शो मत करो। तो मैं वहाँ तो फ्रीलांसर था, मैंने मेरे एडिटर को कहा आप डिसाइड करो क्योंकि ये आपका अधिकार है, मेरा तो अधिकार नहीं है, मैं तो फ्रीलांसर हूँ। लेकिन उन्होंने कहा आप शो करो। शो करने के बाद चैनल पर दबाव आ गया, हर जगह ये हो रहा है। मैं उसके बाद टीवी नाइन के साथ काम कर रहा था तो ढाई महीने में मेरा शो बंद कर दिया। तो ये क्या है, आपके खिलाफ जो लोग बोलना चाहेंगे या आलोचना करना चाहेंगे, ऐसा तो नहीं था। देखो 2014 में मोदी चुन के आए, मैं उनके खिलाफ था, मैं बीजेपी को वोट नहीं दे सकता हूँ क्योंकि मुझे लगता है जो पार्टी और जिसका, अम, अम, जिसकी मदर ऑर्गेनाइजेशन हिंदू राष्ट्र की बात करते, उसको मैं वोट कभी नहीं दे सकता हूँ, क्योंकि मैं, हाँ, क्योंकि मैं भारतीय संविधान पर विश्वास करता हूँ।
आपने संविधान के खिलाफ।
तो मैं कभी बीजेपी का वोटर नहीं था, लेकिन जब मोदी सत्ता में आए तो मैं मानता था इनको भी छः आठ महीने देने चाहिए, क्योंकि इन्होंने विकास के बात की है, देखते ये हनीमून पीरियड है कैसे होता है देखते। लेकिन जिस तरह से उन्होंने सरकार चलाई है वो बिल्कुल ही दर्दनाक बात है और पूरी तरह से पूरे देश में जो एक हेट का माहौल पैदा हुआ है, मैंने ऐसा कभी नहीं देखा था।
ये जो महाराष्ट्र में खास तौर से, मैं अपनी बात जानबूझ के नहीं रुकूंगी, मगर हमारे जैसे, मतलब मेरे जैसे कार्यकर्ता या पत्रकार जो पहले आए दिन टीवी चैनल पे बुलाई जाती थी, उसको 2014 के बाद बुलाना ही बंद कर दिया।
आप अकेले नहीं, बहुत सारे लोग हैं, मैं एक बड़ी लिस्ट दे सकता हूँ। हाँ, हाँ। जो लोग मेरे प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करते थे, महाराष्ट्र के जाने माने लेखक थे या फिर कार्यकर्ता थे, उनको 2014 का चौदह के बाद बुलाना बंद हो गया।
तो ये मतलब एक बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से ये पूरा बॉयकॉट चल रहा था।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो खैर वो बात अलग है। महाराष्ट्र में खास अगर हम बात करें, महाराष्ट्र में फोर्टी एट सीट्स है, इट्स सेकंड लार्जेस्ट स्टेट. अगर आप लोकसभा की संख्या की सीट के बारे में देखिए, उत्तर प्रदेश की अस्सी सीट के बाद हमारा राज्य जो है दूसरे नंबर पे है। और मुद्दे यहाँ पे बहुत सारे उठ के आए पाँच साल में। दो मुद्दे अगर हम खास दो या तीन मुद्दे उठाएं तो एक तो आपने खुद बोला कि अग्रेरियन क्राइसिस बहुत मतलब गहरी, बहुत ही दर्दनाक, और मतलब जो फार्मर सुसाइड पहले भी हो रहे थे, ऐसा नहीं कि पहले नहीं हुए थे, मगर जिस तरह किसानों को, छोटे किसान, मध्यम किसानों को इग्नोर किया गया, और फिर भीमा कोरेगांव को लेकर जिस तरह दलितों पे अत्याचार और पुलिस का डंडा चलाना और लोगों को अरेस्ट करना वगैरह, और जो जाने माने एक्टिविस्ट थे तो वो एक तरफ पे, मगर बाकी कम से कम दो ढाई तीन हजार दलितों के ऊपर गलत एफ I किए वगैरह लगाए गए एक्सेट्रा तो ये सब मुद्दे को लेकर हम देख रहे हैं कि कैंपेन में ही न ये मुद्दा है, न विपक्ष उठा पा रहा है, न कुछ कर पा रहा है। साथ साथ वो जैसे संभाजी भिड़े और मिलिंद एक एकबोटे जैसे लोग, जिसको पूरा मीडिया ने भी नज़रअंदाज करके रखा, जिन्होंने ये जो नफरत का माहौल पैदा किया है राज्य में तो महाराष्ट्र को लेकर आपको कुछ खास
महाराष्ट्र में ऐसी बात है कि पिछले पाँच साल में कांग्रेस और एनसीपी ये विपक्ष था, ये हमारा ऑफिशियल विपक्ष था, लेकिन इन्होंने विपक्ष में कुछ काम नहीं किया। मैंने 2018 जनवरी के बाद भीमा कोरेगांव का का वायलेंस होने के बाद महाराष्ट्र के हर डिस्ट्रिक्ट में मैंने विजिट किया है और मैंने देखा है कि तीन साल बाद, चार साल बाद भी 2014 नवंबर में महाराष्ट्र में सरकार आई थी देवेंद्र फडणवीस की, चार साल बाद भी सरकार के बारे में नाराजगी है मोदी सरकार या फडणवीस सरकार के बारे में, लेकिन कांग्रेस और एनसीपी पर ट्रस्ट करने के लिए लोग तैयार नहीं है।
बहुत ही गहरा
लोग कह रहे थे कि इनको ही, इन्होंने ही हमें लूटा है, हम इन पर विश्वास क्यों करें। और देखो, आपको अगर इमेज बदलनी है, क्रेडिबिलिटी क्राइसिस से बाहर आना है, तो आपको विपक्ष के नाते खूब तो लड़ाई करनी चाहिए। आप देखिए महाराष्ट्र में लड़ाई किसने की?
उनको मोर्चा उठाना चाहिए। हाँ वही।
महाराष्ट्र में भीमा कोरेगांव हुआ, इतना बड़ा मामला हो गया, तीन चार हजार दलित जो कार्यकर्ता थे उनके ऊपर केसेस डाले, लेकिन कांग्रेस राष्ट्रवादी ने एक स्टेटमेंट जारी किया होगा, उसके अलावा कुछ नहीं किया। कौन?
प्रकाश अंबेडकर ने कम से कम किया।
प्रकाश आंबेडकर लड़ रहे थे, उनके साथ लेफ्ट के लोग, लेफ्ट के नेता लड़ रहे थे, उनके साथ जो लिबरल नेता थे वो लड़ रहे थे।
एज इंडिविजुअल्स हम लोग सब थे, मगर
कांग्रेस एनसीपी ने महाराष्ट्र में विपक्ष की भूमिका नहीं निभाई। ये पाँच साल, पाँच साल का उनका जो काम है, देखो महाराष्ट्र में विपक्ष का नेता कौन था? महाराष्ट्र में विपक्ष का नेता था डॉक्टर विखे, राधाकृष्ण विखे पाटिल। राधाकृष्ण विखे पाटिल पहले भी सेना बीजेपी गवर्नमेंट में मंत्री थे, आपको मालूम है। उनके पिताजी भी जो पहले कांग्रेस नेता थे, लेकिन वो तो वाजपेयी गवर्नमेंट में मंत्री थे, वो स्टेट मिनिस्टर थे फाइनेंस के।
मंत्री थे। तो फ़र्क क्या रह जाता?
तो इन्हीं, अगर आप ऐसे ही जो लीडर है उसको आप विपक्ष का नेता बनाते हैं तो विपक्ष क्या रहेगा? हमने विपक्ष का, आपने भी देखे इतने सारे अपोजिशन लीडर हमने देखे। शरद पवार भी एक जमाने में अपोजिशन लीडर थे। शरद पवार जब अपोजिशन लीडर थे तो ये अंतुले का कांड बाहर आया था, पूरा एक्सपोजर आया था जो अरुण शौरी ने किया था। उसके बाद हमने मृणाल गोरे को भी दिखाया, हमने अहिल्या रांगणेकर को भी दिखाया, इतने सारे अपोजिशन लीडर
और वो लोग इंडिविजुअल रह के भी उन्होंने सरकार को हिला हिला डाला था।
बिल्कुल एक एक, बाकी सारे छोड़ दीजिए। छगन भुजबल शिवसेना का एक ही एमएलए था, लेकिन उन्होंने सरकार के खिलाफ संघर्ष किया था। मैं छगन भुजबल के साथ बिल्कुल सहमत नहीं हूं, लेकिन उन्होंने संघर्ष किया था। इन्होंने संघर्ष नहीं किया पिछले पांच साल, किसानों के लिए कोई संघर्ष नहीं किया।
सड़क पे उतर के
देखो, इन्होंने किसानों के लिए कोई संघर्ष नहीं किया, बेरोजगारों के लिए संघर्ष नहीं किया, दलित आदिवासी तो उनके एजेंडा पर ही नहीं है। तो ये पूरा कांग्रेस और एनसीपी का जो स्ट्रक्चर है और उनकी मानसिकता है, फ्यूडल है।
इसका फ़ायदा बीजेपी ने उठाया है। एक हमारे महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस की है मुख्यमंत्री, तो उनकी इमेज अच्छी है, उनकी इमेज अच्छी है, वो अच्छा इवेंट मैनेजमेंट करते हैं, मोदी जी जैसा ही करते हैं, फिर पूरी पब्लिसिटी मैनेज करते हैं। इसके इसके खिलाफ जो संघर्ष करना चाहिए, जो किसान मार्च किसने निकाला? किसान सभा ने निकाला, सीपीएम की किसान सभा ने, जो नासिक से दो बार निकाला, नासिक से आया मुंबई,
बिल्कुल लेफ़्ट तीसरी बार मतलब लास्ट मिनट में कॉल ऑफ़ हुआ, मगर
हाँ कॉल ऑफ हुआ, लेकिन ये संघर्ष कि, किसान सभा ने किया है, ये कांग्रेस एनसीपी ने नहीं किया है।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं।
तो मैं मैं ये जो वोटर्स है उनको दोष नहीं देता हूँ कि अगर वो कांग्रेस एनसीपी पर विश्वास नहीं करते, क्योंकि वोटर्स को कोई एक विकल्प चाहिए, अल्टरनेटिव चाहिए।
बिल्कुल सही।
कांग्रेस एनसीपी ने पाँच साल में वो दिया ही नहीं है। तो जो 48 सीट है, 48 सीट्स है महाराष्ट्र में, पिछली बार कांग्रेस और एनसीपी मिल के छः सीट थी, मुझे लगता है ये छः नहीं रहेगी, अभी बढ़ेगी, लेकिन पंद्रह से ज़्यादा तो ये लोग जीत नहीं सकते।
छः मतलब फिर भी मतलब जो बहुत बड़ी जीत हो सकती थी विपक्ष के लिए, ट्रेडिशनल एक कांग्रेस स्टेट है, ट्रेडिशनल एक कांग्रेस एनसीपी का स्टेट।
कांग्रेस एनसीपी अगर अच्छा काम करती तो कम से कम 25 सीटें यहाँ जीत सकती थी।
निखिल जी, एक बहुत बड़ा मुद्दा पाँच साल में भी रहा और इलेक्शन के दरमियान भी रहा और उसमें हमारा संगठन थोड़ा बहुत काम कर रहा है। नफरत भरी जो राजनीति, hate filled, hate speech, hate writing, और ये नफरत भरी जो राजनीति होती है उसकी एक खास जगह होती है लोकशाही को लेकर, लोकशाही को बहुसंख्यकवाद की तरफ़ बढ़ाती है और ख़ासतौर से इलेक्शन के ज़माने में वो एक तरह का कम्युनल टेम्परेचर बढ़ा करके लोगों को किनारे करने का काम करती है। आप खुद, मैं आपकी पर्सनल बात बताना चाहती हूँ, हमको अभी भी याद है वो अगस्त तिरानवे का 1993 का जो मोर्चा निकला था आपके लिए, क्योंकि आप खुद एक खुद एक विक्टिम बने थे हेट हेट पॉलिटिक्स के, और देश के सब सब बड़े बड़े संपादक, वही आपके महानगर के ऑफ़िस से लेकर सेना भवन के तरफ़ हम लोग, मतलब सब बड़े बड़े एन राम आए थे, बड़े बड़े एडिटर्स आए थे इन सपोर्ट ऑफ़ यू.
हाँ।
तो ये जो नफरत भरी जो राजनीति है उसका सामना नागरिक कर सकता कि, कि कैसा करना चाहिए और इसका रोल क्या है डेमोक्रेसी में। और सनातन संस्था ने भी 2015 में और फिर 2017 में खास आपको धमकियाँ दी थी, तो ये आज तक आपके खिलाफ चल रहा है।
आपकी बात सही है कि नफर, नफरत भरी जो पॉलिटिक्स है, मैं देखता हूँ पिछले 25 साल में ये तो बढ़ गई है। शिवसेना भी इसी भाषा में बात करती है हमेशा, आपने देखा है बाल ठाकरे के भाषण, फिर राम जन्मभूमि के आंदोलन के वक्त भी यही हुआ था, आपको भी बहुत सारी गालियाँ मिली, फिर हम लोगों को भी गालियाँ मिली। जो जो इनके खिलाफ बोलेगा उनके ऊपर वो अटैक करेंगे। लेकिन मैं ये देखता हूँ कि पिछले 20-25 साल में ये यानी इसके ऊपर कोई एक्शन भी नहीं हो रही।
हाँ that's the main
Maharashtra में बीजेपी और सेना अभी आई है 2014 में, इसके पहले तो कांग्रेस एनसीपी 15 साल से यहाँ सरकार में थी।
और श्री कृष्ण आयोग का तो खास रिकमेंडेशन था कि आप काम करो इस।
मेरे ऊपर सारे हमले जो हुए शिवसेना के, वो कांग्रेस एनसीपी सरकार के वक्त ही हुए।
हम लोग कितने बार हम लोग गए आर आर पाटिल के पास।
लेकिन हाँ, और एक भी हमले में किसी को भी सजा नहीं हुई है। तो इसकी अगर आप, आपको मालूम है वो केस मुझे लगता है डिसूजा ने, कमिश्नर डिसूजा जो थे फॉर्मर कमिश्नर, उन्होंने की थी बाल ठाकरे के जेबी डिसूजा, हाँ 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 आपके फादर ने आर्ग्यू किया था कि सामना में जो एडिटोरियल्स आए थे दंगे के वक्त, उन उसके खिलाफ केस की थी।
जेबी डिसूजा दिलीप ठाकुर और मेरे फादर ने आर्ग्यू किया था। हाँ।
उस केस के में, में क्या हुआ? वो
सुप्रीम कोर्ट तक ने उसको नकारा।
बिल्कुल, तो कोर्ट क्या कर रहे? मेरा मानना यह है, अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन पर विश्वास करते हैं और अगर आप इस तरह से हेट के खिलाफ है, जो भाषा इलेक्शन में इस्तेमाल होती है, अभी देखिए मोदी जी ने अभी प्रचार शुरू किया, पहली पहली मीटिंग तो उनकी वहाँ मेरठ में हुई, दूसरे वहाँ यहाँ वर्धा में एक मीटिंग हुई परसों।
बहुत दोनों में बहुत घटिया प्रकार।
कैसी भाषा वो इस्तेमाल करते हैं?
और प्रधानमंत्री के
और मोदी जी को अच्छा लगता है कि वो हमेशा पाकिस्तान का ही मुद्दा उठाते हैं, कोई भी इलेक्शन हो। मैंने आज तक देखा है 2002 से आप देखिए आज तक गुजरात के हर इलेक्शन में उन्होंने पाकिस्तान का ही मुद्दा उठाया था।
मियाँ मुशर्रफ मियाँ मुशर्रफ।
हाँ, लेकिन अगर आप, आपका एक विकास का मॉडल था, आप कहते थे वहाँ गुजरात में, तो आपको पाकिस्तान क्यों लगता है? इस बार भी उस मेरठ की मीटिंग में पाकिस्तान का मुद्दा हटा उठाया और उन्होंने कहा ये सारी अपोजिशन पार्टी है जो जो पाकिस्तान को मदद कर रही है। यहाँ भी वो हिंदू मुसलमान का ही मुद्दा उठा रहे थे, हिंदुत्व टेररिस्ट वगैरह वो।
हिंदुत्व आतंकवादी।
तो ये हमेशा देखो, अगर देश का प्राइम मिनिस्टर, देश का प्राइम मिनिस्टर अगर ऐसी बातें करता है तो जनता क्या करेगी? मैंने देखा है लोग अपने लीडर्स लीडर्स कैसे बोलते हैं, कैसे बर्ताव करते हैं, वो देखते हैं।
उस हिसाब से रिस्पॉन्स
अगर मोदी जी का जो वो पहला ओरिजिनल नेहरू जैकेट है, अभी मोदी जैकेट बन गया, वो अगर युवा पीढ़ी अगर इस्तेमाल करती है तो आपकी गंदी भाषा भी इस्तेमाल करेगी। आपकी जो हेटफील्ड लैंग्वेज है, जो बाल ठाकरे की भी थी, देखिए ये पूरी हिंदुत्व पॉलिटिक्स की जो परंपरा है वो ऐसे लैंग्वेज की परंपरा है। बाल ठाकरे शिवाजी पार्क पर आम सभा में ऐसी भाषा इस्तेमाल करते थे। आपने देखा इमरजेंसी के बाद उन्होंने मृणाल गोरे का कैसा अपमान किया था, बहुत गंदी गंदी बात की थी।
बहुत गंदा। मृणाल ताई अहिल्या ताई शबाना सबके लिए।
तो आज की ये बात नहीं है, पिछले 25-30 साल से हम देख रहे हैं। लेकिन मुझे, हम लोग हम सारे लोग इसके खिलाफ काम करते हैं, तो मुझे लगता है हम लोगों तक पहुंचने में कम पड़ रहे हैं, ऐसा मुझे लगता है। मालूम नहीं क्यों, लेकिन इनका जो प्रभाव है नरेंद्र मोदी या बाल ठाकरे जैसे नेताओं का, जो ऐसी बातें करते हैं, ये पॉपुलिस्ट होगा शायद और लोगों को अच्छा लगता होगा, लेकिन इसको काउंटर करने में हम भी कम पड़ रहे हैं।
इजी टू मोबिलाइज
हमें सोचना चाहिए कि हमें क्या नई स्टाइल, नया फॉर्म लेना चाहिए इसके खिलाफ।
और लोगों की भाषा में। देखो, मैं ये हमेशा करता हूँ क्योंकि मुझे मालूम है ज़्यादातर लिबरल्स जो है हमारे जैसे अंग्रेजी में बात करते हैं, हिंदी में भाषा करते हैं, बात करते हैं, लेकिन आप लोकल भाषा में जाकर लोगों तक, लोगों से जब तक बात नहीं करेंगे तब तक नहीं पहुंचेगी ये बात।
तब तक कहाँ पहुँचेंगे?
तो ये पूरा हाईजैक किया है, पूरा जो lower middle class, middle class समाज है ना, वो शिवसेना बीजेपी ने हाईजैक किया है। तो वो उनको हेट फीड कर रहे हैं और हम उनके साथ कोई कम्युनिकेशन ही नहीं कर रहे। देखो, जब हम मुसलमानों के साथ बात करना चाहते हैं, हमारे में से कितने कम लोगों को उर्दू, उर्दू आती होगी, हम लोग अंग्रेजी में बात करते हैं, लेकिन ये तो ऊपरी समाज तक ही रहती है ना। तो मुझे लगता है ये हमारे, हमारे में सबसे बड़ी कमी है, ऐसा मुझे लगता है, और इसके हमें, इसको हमें सुधारना चाहिए।
हाल में दो मतलब दो तीन हफ्ते के बीच में एक तो कांग्रेस ने जाके एक सनातन संस्था के साथ जुड़े हुए इंसान को रत्नागिरी सिंधुदुर्ग में टिकट दे दी। अभी कल परसों कुछ मुंबई में मिरर में खबर आई कि शायद सांगली में वंचित अघाड़ी दे रहा है। तो ये जो एक है कि चाहे विपक्ष में कोई भी तबका, एक तरह से मैं वंचित अघाड़ी के बारे में भी एक आखिरी सवाल आपको पूछूँगी कि मतलब उनका रोल या इलेक्शन में क्या होगा, मगर कांग्रेस दे रही, कांग्रेस के ऊपर बहुत क्रिटिसिज्म आया, फिर भी कांग्रेस ने वो सीट शायद नहीं हटाई, और अभी खबर आ रही है कि प्रकाश अंबेडकर भी दे रहे हैं। तो इस तरह के लोगों को टिकट देना न देना, जो जब आप अपने आप को सेक्युलर कहते हो तो लोगों के दिमाग, मतलब आप और हम maybe we are more discerning, मगर आम वोटर के में फिर क्या फ़र्क देखेगा कि जैसे शिवसेना मोदी की पार्टियां हैं वैसे दूसरी भी इन्हीं को दे रही है।
एग्जैक्टली।
तो is it infiltration, is it what, मतलब ये क्या लगता है आपको?
नहीं, मुझे लगता है कि हम लोग बड़ी गलती कर रहे हैं। अगर बीजेपी या हिंदुत्व जो विचार है इसके, इसका मुकाबला करना है तो हम लोग अगर ये काम कांग्रेस को सौंप रहे हैं या कांग्रेस जैसी पार्टियों को, मैं सिर्फ देखो लोग मुझे कहते हैं कि आप कांग्रेस के खिलाफ बहुत बोलते हैं, क्योंकि मुझे ऐसे लगता है हम मोदी या बीजेपी के साथ मुकाबला डायरेक्टली कर सकते हैं, लेकिन कांग्रेस जो कहती है मैं, हम सेक्युलर है, तो ठीक है आप सेक्युलर है, तो ये सॉफ्ट हिंदुत्व क्या है? आप क्यों ऐसे इस तरह से, अ, पूरे टेम्पल्स में जाना आप शुरू कर दिया आपने? आप कभी मस्जिद में नहीं गए, आप मैंने देखा नहीं आप मस्जिद में जाते हैं या फिर गुरुद्वारा में जाते हैं या फिर चर्च में जाते हैं। तो ये कांग्रेस बहुत ही डेंजरस पार्टी है, मैं आपको बताता हूँ। और मैं हमेशा ये मानता हूँ कि हम कांग्रेस के माध्यम से सेक्युलरिज्म नहीं बचा सकते। Congress is not a protector of secularism, क्योंकि वो खुद सेक्युलरिज्म में मानते नहीं है। मैंने कई कांग्रेस नेताओं से के साथ बात की है पिछले 25-30 सालों में, मैंने बहुत कम नेता, नेता मैं एक एग्जाम्पल देखता हूँ कि महाराष्ट्र में पृथ्वीराज चव्हाण है, वो अच्छे नेता है, सेक्युलरिज्म के प्रिंसिपल्स को मानते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा है, लेकिन ऐसे 10-15 नेता भी कांग्रेस में नहीं है। देखो, तो वो वहाँ सनातन संस्था को समर्थन करने वाले को उन्होंने वहाँ उम्मीदवार बनाया कोकण में, सिंधुदुर्ग में।
जो सिलेक्शन कमेटी पर थे, ऐसे कांग्रेस नेता के साथ मेरी बात हो गई। हाँ, तो मैंने फ़ोन किया, मैंने कहा आपको मालूम था कि ये सनातन संस्था से इस तरह से जुड़ा हुआ है। जब वो नाला सोपारा में वो वैभव राउत जो सनातन संस्था का एक टेररिस्ट था, उसको उसके घर में बम मिले थे, वो वहाँ बॉम्ब फैक्ट्री चला रहा था, तो उसको सपोर्ट करने के लिए आपका ये कैंडिडेट गया था।
बहुत।
तो उन्होंने कहा कि हमें मालूम नहीं था। ठीक है, मैं मानता हूँ इनको मालूम नहीं होगा, बहुत सारी बातें इनको मालूम ही नहीं होती है, लेकिन ये क्यों गया था? क्योंकि वो वैभव राउत जिस जाति का है, भंडारी जाति का, उस उस जाति की जो संस्था है उसका ये अध्यक्ष था। मैंने कहा ये तो और भी खतरनाक बात है।
हाँ सही है, पूरी जातिवादी
हाँ, अगर मानो कि कोई टेररिस्ट है वो मुसलमान निकलता है, तो कोई मुसलमान नेता जाकर उसको सपोर्ट करता है, तो आप उसके ऊपर ऑब्जेक्शन उठाएंगे।
टिप्पणी करेंगे बिल्कुल।
यहाँ ये हिंदू टे, हिंदुत्व टेररिस्ट है, इसको कोई जाकर अपनी जाति के नाम पर सपोर्ट करता है, आप उसको वहां उम्मीदवार बना रहे। और ठीक है, मैं ये भी मानता हूं कि आपको मालूम नहीं होगा, लेकिन आप लोगों को बताइए हमें मालूम नहीं होता, हमारी गलती हो गई, अभी हम चेंज कर रहे हैं।
अभी हम चेंज कर,
लेकिन वो भी नहीं किया, क्योंकि इनको देखो, इस राज्य में दाभोलकर की हत्या हो गई, पानसरे की हत्या हो गई, वहां कर्नाटका में कलबुर्गी को मारा मार दिया गया और फिर गौरी लंकेश को मार दिया गया। महाराष्ट्र और कर्नाटक में चार हत्याएं ऐसी हुई है जिनके साथ सनातन का संबंध है, सनातन के जो साधक है इनको अरेस्ट किया गया है और ये आपको मालूम है कि यहाँ इस तरह की घटनाएं हुई है, फिर भी अगर महाराष्ट्र कांग्रेस के नेता इस सनातन समर्थक को अगर टिकट देते हैं तो हम कांग्रेस पर विश्वास क्यों करें?
और सबूत है अभी भी।
मेरा सवाल ये है, प्रकाश आंबेडकर ने वही किया है। देखो प्रकाश आंबेडकर, मैं एक मानता हूं, प्रकाश आंबेडकर आंबेडकर के ग्रैंडसन है, लेकिन मैं हमेशा बोलता हूं वो आंबेडकर नहीं है, समझ लो। Prakash Ambedkar is not doctor Baba Saheb Ambedkar, हमें यह भी समझना चाहिए। प्रकाश आंबेडकर को अगर बीजेपी के साथ या मोदी के साथ लड़ाई करनी होती तो वो महाराष्ट्र में एक ग्रैंड अलायंस बनाते, कांग्रेस एनसीपी को शर्तें डालते, लेकिन फिर भी वो एक ग्रैंड अलायंस में जाते, वो उन्होंने नहीं किया। पहले से उनको, उनके ऊपर आरोप हो रहा है कि बीजेपी उनको पर्दे के पीछे से सपोर्ट कर रही है। मेरे पास कोई सबूत नहीं है उन्होंने बीजेपी से पैसा लिया है या नहीं लिया है, ये आरोप मैं नहीं करूंगा। लेकिन मैं एक मा, आज मान रहा हूं कि प्रकाश आंबेडकर ने जो राजनीति महाराष्ट्र में चलाई है उसका डायरेक्ट बेनिफिट, फायदा बीजेपी को होने वाला है। देखिए, होने वाला है पूरी तरह से।
होने वाला
प्रकाश आंबेडकर की एक या दो सीट यहाँ आएगी, एक सीट आती है उनकी खुद की तो भी अच्छा है, लेकिन वो कांग्रेस का कम से कम पांच या छह सीटों पर नुकसान करेंगे। इसका डायरेक्ट बेनिफिट बीजेपी को जाता है। और आप देखिए, सोलापुर से वो लड़ रहे हैं प्रकाश आंबेडकर पहली बार। सोलापुर उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी नहीं है, फिर भी वो वहां जाके लड़ रहे हैं सुशील कुमार शिंदे कांग्रेस के जो कैंडिडेट है उनके खिलाफ। आप देखिए, ये फाइट जो है सुशील कुमार शिंदे वर्सेस प्रकाश आंबेडकर होने जा रही है। वहां का बीजेपी का जो कैंडिडेट है वो लोकल कोई स्वामी है, ऐसे बड़े अने बड़ी फाइट है ये, इसमें बीजेपी ने इतना वीक कैंडिडेट क्यों दिया है? कुछ लोग ये आरोप लगा रहे हैं ये प्रकाश अंबेडकर की मदद करने के लिए बीजेपी ने वीक कैंडिडेट दिया है, ये आरोप लगा रहे हैं। तो राजनीति क्या कहती है? वहां के लोकल रिपोर्टर रिपोर्टर्स के साथ आप बात कीजिए कि यहां तो प्रकाश अंबेडकर को मदद करने के लिए बीजेपी ने ये कैंडिडेट दिया है, तो क्या हम हम लोग इसका इससे इससे मतलब क्या निकालें?
जी। मतलब दोनों तरह से
देखो, मैं कोई उनके ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप नहीं कर रहा हूं, मुझे मालूम नहीं है, लेकिन हाँ, लेकिन राजनीति तो प्रकाश अंबेडकर बीजेपी की वो तो मदद कर रहे हैं, और उनकी उनकी इन बातों में भी अने मैं उनको मान इसको मानता हूं या उनसे उनसे सहमत हूं कि कांग्रेस और एनसीपी पर वो जो ऑब्जेक्शन उठा रहे वो मेरे भी ऑब्जेक्शन है।
नहीं नहीं नहीं, मगर आइडियोलॉजिकल बात है। बिल्कुल। हाँ, कि कास्टिस्ट है, फ्यूडल है, सब कुछ।
लेकिन अगर हम मोदी के खिलाफ या बीजेपी के खिलाफ या हेट पॉलिटिक्स के खिलाफ या फिर कम्युनल पॉलिटिक्स के खिलाफ हम लोग लड़ रहे हैं तो हमारा बड़ा दुश्मन कौन है ये हमें देखना चाहिए। मेरा सवाल ये है, प्रकाश अंबेडकर ये क्यों नहीं देख रहे? और दूसरी बात, मैं मैं आज तक मैंने ये बात कही नहीं है, लेकिन प्रकाश अंबेडकर ने भीमा कोरेगांव के बाद पूरा दलित मूवमेंट महाराष्ट्र का जो है उसको लीड किया था, उनका समर्थन भी बढ़ा था, अच्छा काम उन्होंने किया था।
लीड किया, संभाला, बिल्कुल। और संभाजी भिड़े और मिलिंद एकबोटे के खिलाफ कितना बोला था,
संभाजी भिड़े और मिलिंद एकबोटे पर पहला आरोप उन्होंने किया था, फिर उसके बाद एक बड़ा मोर्चा भी निकाला। हाँ, उसके बाद एक दिन उन्होंने ये जो डिमांड थी संभाजी भिड़े पर आप कार्रवाई करो, ये ड्रॉप कर दी। ठीक है, मैंने उनका इंटरव्यू लिया था, उसमें मैंने पूछा था कि आप आपने ये क्यों किया, तो उन्होंने कहा था कि मैंने ये इसलिए किया कि मैं इसका इसका जो आ, मैं ये ये चीज़ जो है, ये मेरी डिमांड जो दी संभाजी भिड़े पर कार्रवाई करो, ये तो सरकार मानने वाली नहीं है, ये मैं लोगों तक ले जाना चाहता हूँ, इसलिए मैं इसको चुनाव में रखूंगा। मैंने तो आज तक चुनाव में देखा नहीं है।
कभी नहीं।
अभी तो ये देखा कि एक ऐसा उनका उम्मीदवार उम्मीदवार है सांगली में जो संभाजी भिड़े का समर्थक था, उसको ये टिकट दे रहे। तो मेरा सवाल है, देखो बाबा साहब अंबेडकर और उनकी विचारधारा के प्रति मुझे भी आदर है, हम सब मानते हैं, लेकिन प्रकाश अंबेडकर अगर गलत राजनीति कर रहे तो उनके खिलाफ बोलने का अधिकार भी मुझे है।
बिल्कुल। बिल्कुल,
गालियां दे रहे हैं मुझे उनके समर्थक आज,
क्योंकि आप ऐसा बोल रहे हैं,
क्योंकि मैं उनके ऊपर आलोचना कर रहा हूं। लेकिन अगर वो गलत राजनीति करते हैं, और प्रकाश अंबेडकर ने पिछले 25 साल से गलत ही राजनीति की है, ये आप देखिए ये राजनीति क्या है, और इसका भी इन्वेस्टिगेशन करना होगा कि उनको बीजेपी मदद कर रही है या नहीं।
ये तो बहुत गंभीर आरोप है।
नहीं, गंभीर आरोप है, लेकिन ये देखना चाहिए ना उन क्या मदद हो रही है, किससे मदद, वो किसको मदद कर रहे हैं, ये हमें देखना चाहिए। सिर्फ वो बाबा साहब अंबेडकर के ग्रैंडसन है इसलिए मैं उनका समर्थन नहीं करूंगा।
आखिर में निखिल जी, इंडियन एक्सप्रेस में रिपोर्ट आया था कि फ़र्स्ट टाइम वोटर जो है, जो 18 साल लास्ट लास्ट इलेक्शन में 18 साल के नहीं हो गए थे, अभी 18 साल पार कर गए हैं, वो काफ़ी कॉन्स्टिट्यूंसीज में काफ़ी अच्छे प्रमाण में है। In some constituencies about 182 constituencies में 18 टू 25 परसेंट ऐसे वोटर्स हैं। आप हर जगह घूमते हैं, आप नौजवान रिपोर्टर्स, बाकी लोगों से भी आपकी बातचीत चलती है इनफॉर्मली। ये जो तबका है जो डेफिनेटली हमको अच्छा लगे ना बुरा लगे 2014 में प्रभावित हुआ था मोदी से, वो आज भी उसी प्रभाव में है या नहीं?
आज उसी प्रभाव में नहीं है, प्रभाव कम हुआ है। लेकिन मैंने जब बात की ऐसे लोगों से जो 18, 20, 25 साल के हैं, तो उसमें से ज़्यादातर लोग ये कह रहे हैं कि वो मोदी को ही वोट देने वाले, वो और एक चांस मोदी, एक और एक मौका मोदी को देने वाले हैं, क्योंकि उनको अपोजिशन में कोई विकल्प दिखता नहीं है। देखो, अपोजिशन, मैंने जो कह रहा हूँ, अपोजिशन के पास कोई ऑल इंडिया फिगर नहीं है। राहुल गांधी के पॉलिटिक्स में कोई कंसिस्टेंसी नहीं है। अगर कंसिस्टेंसी होती और उनकी अगर ऑल इंडिया इमेज होती तो शायद ये जो नौजवान बच्चे हैं पाँच साल दस साल के बाद उनको वोट करेंगे भी। लेकिन आज वो मुझे लगता है अभी भी मोदी मोदी से नाराज है। वो ये भी कहते हैं कि मोदी जी ने जो आश्वासन दिए थे वो पूरे नहीं किए, लेकिन फिर भी फिर भी वो कहते हैं कि हम लोग जो कहते हैं ना टीना फैक्टर है, there is no alternative. So Tina factor के कारण वो वापस एक बार मुझे लगता है मोदी जी को ही वोट दे रहे हैं।
ये आखिरी इलेक्शन होगा फिर अगर मोदी जी वापस आए,
मुझे नहीं लगता, ये हिम्मत मोदी में नहीं है और बीजेपी भी नहीं है। वो कंटेमिनेट करेंगे पूरी सिस्टम को। वो अभी देखो, अभी उनके सीट तो कम होने जा रहे हैं। पिछली बार 281 सीट्स थे, वो तो अभी यूपी और वेस्ट बंगाल और सारे ये राज्य अगर, हाँ महाराष्ट्र में हालत खराब है, लेकिन विपक्ष की हालत यूपी और वेस्ट बंगाल वगैरह में अच्छी है।
बिहार में भी।
पूरे साउथ इंडिया में मोदी जी को ज़्यादा कुछ समर्थन नहीं मिल रहा है। तो मुझे लगता है ये सीट तो कम हो जाएंगे। लोग कह रहे हैं कि 200 तक कम हो जा, जाते हैं, तो मोदी, नरेंद्र मोदी की ताकत तो कम हो जाएगी। अगर आपको फुल मेजोरिटी नहीं है बीजेपी की तो वाजपेयी की क्या हालत थी आपने देखा है, तो उनकी ताकत कम हो जाएगी। मुझे नहीं लगता, हम लोगों को लड़ना पड़ेगा। हम लोग कांग्रेस के ज़माने में भी लड़ते थे और अभी भी लड़ते हैं, तो आगे भी लड़ना पड़ेगा। लेकिन मुझे नहीं लगता वापस इलेक्शन नहीं होगा। ये जो लोग कह रहे हैं कि मोदी जी वापस आते तो इलेक्शन नहीं होगा, ये मोदी की हिम्मत नहीं है।
शुक्रिया बहुत बहुत निखिल।